खुलूंखा चिबाई मेरे सब प्यारे तीप्राशा लोगों को मैं आज फेस्बुक लाइव में आ रहा हूं आप लोगों को कुछ बात बतानी के लिए सबसे पहले मैं अपने तीप्राशा लोगों को धन्यवाद देना चाहता हूं आप मेरे साथ फाइट कर रहे हो आप मेरे साथ स्ट्रागल कर रहे हो आपने स्ट्रागल किया है आज विमिन्स डे भी है मैं अपने सब मा को अपने बहनों को मेरे बुमा को जो मेरा असली पावर है जो मेरा असली शक्ती है मैं आपको अपने दिल से ये बात बोलना चाहता हूँ कि आज अगर हमारा शक्ती कुछ भी है तो वो आप से है आपने हमारे लिए बहुत संखर्ष किया है और आपने मुझे प्यार दिया है आपने मुझे इज़त दी है और जब मैं कमजोर था तो आपने अपना हाथ मेरे सर के उपर रखके आपने अपने बुबागरा को राजा बन के नहीं अपना बेटा समझके अपना बड़ा भाई या छोटा भाई समझके आपने मुझे जो प्यार और जो शक्ती दिया है वो बहुत कम लोग समझते हैं उसका मतलब क्या है पिछले दो दिन से मैं देख रहा हूँ कि सोशल मीडिया में बहुत लोग जो मुझे पसंद करते हैं लेकिन थोड़ा कन्फूजन है उनको लगता है कि हम बीजेपी के संग हम बीजेपी के संग जोइन हो चुके हैं हमने कॉंपरमाईज कर दिया है हमने अपना जो आइडियोलजी है उसको कॉंपरमाईज किया है वो फेसबुक में लिख रहे हैं मुझे मेसेज भी कर रहे हैं बहुत लोग बोल रहे हैं कि बागरा हम आपके उपर विश्वास करते हैं लेकिन बहुत लीडर्स है जो तीप्रा मौथा में है उनके उपर विश्वास नहीं करते हैं ठीक है मैं समझता हूँ आपका इमोशन मैं समझता हूँ मेरा जूटी भी बनता है कि आपको समझाओ कि मैंने ये क्या है, क्यों किया है सबसे पहले एक बात क्लियर है कि मैंने हमेशा कहा था कि जब तक राइटिंग में मुझे कोई आस्वाशन नहीं मिलेगा, मैं किसी के साथ अलाइंस नहीं करूँगा मैंने कॉंग्रिस से बात किया मैंने CPM से बात किया मैंने BGP से बात किया इलेक्शन के पहले ना BGP ना कॉंग्रिस ना CEPM ने हमें गारंटी में कुछ लिख के देने के लिए बात किया BGP ने एक ड्राफ्ट दिखाया लेकिन मैं उसमें राजी नहीं था हम लोग राजी नहीं थे मैं इलेक्शन के बाद भी मैंने कॉंग्रिस से बात किया मैंने उनको भी कहा लेकिन उनका अपना रीजन होगा लेकिन उन्होंने बात नहीं माना लेकिन जब मैं हंगर्स ट्रैक में गया जब हमने प्रेशर किया तब फाइनली जो लोग मेरा मजा को रा रहे थे कि मिश्रा नहीं आएगा, नहीं होगा, कुछ नहीं होगा, क्या है ये आपका डिमान, क्या है ये Constitutional Solution, आज Government of India के Home Minister ने खुद TV के सामने स्विकार किया कि तुरुपरा में तुरुपरा का हिस्ट्री एक चीज है और तुरु Government of India कॉंग्रिस का हो या BGP का हो या जनता दल का हो या किसी का भी हो, Government of India का Home Minister अगर स्विकार करता है कि तुरुपरा में अन्याई हुआ हमारे तिप्रासा के साथ, तो ये एक बड़ा acceptance है कि गलती हुई है और आने वाले दिन में वो गलती को सुधारना चाहते हैं, अब य या Agreement जो हुआ है, ये Agreement में State Government, Central Government और हम है, हमें प्रेशर रखना है, हम प्रेशर कैसा रखेंगे, प्रेशर हम इसलिए ऐसे एक तरह किसे रख सकते हैं कि State में अपना दो लोग जाएंगे और Cabinet में प्रेशर रखेंगे कि जो भी हमारा EDC का funding है, जो भी हमारा लोगों का demand है, उसको आप time to clear कीजिए, आपने देखा, 110 post के लिए 27,000 लोगों ने apply किया, मैं EDC में computerization करना चाहता हूँ, पैसा नहीं मिलता है, मैं teachers को, English speaking teachers को नौकरी देना चाहता हूँ, हमारे इतने youth unemployed है, जो English teaching कर सकते हैं, पैसा नहीं दिया जाता है, हम जो भी projects भेजते हैं, पास नह ही होता है, अब हमारा दो cabinet minister, दो ministers हमारे cabinet के अंदर रहेंगे, अब ये pressure दालेंगे कि हमारा police bill, जिसके लिए funding चाहिए, village police के लिए, वो clear हो, हमारा custom records होदा का, हमारा चंताई का, हमारा समाज का, चुबलाई बुथो का, जो भी हमारा custom उसका पैसा time दिया है, अब EDC में हमारे दो लोग हैं अंदर, और मैंने विकाश और सुकला को भी कहा, कि पहले आप party को छोड़िये, और जाती के बारे एक होकर हमारी minister के साथ मिलके, funds, टैमली भीजिये, हमारे लोगों को help होगा, इसके लिए मैंने दो लोगों को cabinet में भीजा, pressure दालने के लिए, लोक सभा म हम choose करेंगे candidate कौन जाएगा, symbol, national election में मतलब नहीं होता, pineapple हो या कुछ और हो, candidate मैं चुनूँगा, क्योंकि मैं जानता हूँ, कि अगर गलत लोग दिल्ली गए, तो वही मजा को राएंगे हमारा, वही हमें खतम करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि इनको दिल्ली जाने के बात करेंगा, और हमारा opposition नहीं करेंगा, मैं परवा नहीं करता हूँ कि सिंबल क्या हो, असली आदनी, right man has to go, right person has to go to Delhi, और मेरा रोल, मैं ना government में बैठूँगा, ना मैं cabinet में बैठूँगा, ना मैं दिल्ली जाऊँगा, मैं आपके साथ रहूँगा, और मैं प्रेशर के थूँगा, यह committee बनेगा, committee में मुझे lawyers चाहिए, जो land का कानून जानता है, committee में मुझे वैसे लोग चाहिए, जो एतिहास तुर्परा का जानता है, जो language के बारे जानता है, politician कम और intellectual जादा चाहिए, क्योंकि जो छे महने में हमको निकालना है, वो हमको सोच समझ के और यहां से, यहां से fight करना पड़ेगा, यह माइक पकड़ के fight नहीं करना पड़ेगा, यहां से करना पड़ेगा, मैं बहुत clear हूँ, मैं बहुत clear हूँ, कि मुझे क्या करना है, आज अगर मैं अकेला भूख हर्ताल नहीं करता, तो गर्वर्मेंट यहां तक भी नहीं आता है, तो मैं दिमाग से fight करूँगा, आपका support तो चाहिए, लेकिन आपका प्यार, आपका आशिरवात भी चाहिए, 80 में, और अगर हमको, अपना point, अपना लोगों को, अगर आज government of India हमें कुछ देता है, तो यह मेरे लिए नहीं होगा, हम सब के लिए होगा, हाँ, बहुत लोगों को खराब भी लग रहा होगा, क्योंकि मेरे उपर इतना गाली दिया, मुझे attack किया गया, और यही लोग हम उनके साथ बैठ रहे हैं, मैं नहीं बैठ रहा हूँ, मैं तीपरासा के संग बैठ रहा हूँ, और अगर तीपरासा के लिए, कुछ मिलने के लिए मुझे कोई दस गाली भी दे, मैं सुनूंगा, मैं सुनूंगा जब तक हमारे तीपरासा को, उनका constitutional solution fully नहीं मिलता, और के बाद, मुझे जो करना है, मैं करूँगा, आप लोगों को लगता हुगा, एक आदमी ने मुझे फोन किया और कहा कि, बभागरा, बीजेपी ने आईपी एफटी को धोका दिया, आपको भी धोका देगा, आईपी एफटी मेरा role model नहीं है, मेरा role model अगर होगा, तो शामा आप जानते हो, बहुत लोग जो यू थे, आपको मालूम नहीं है, जब शामा चरन त्रिपुरा और नागेंदर जमत्या, द्राव कुमार रियांग ने EDC के लिए फाइट किया, और जब बात चला, तो इंद्रा गांधी ने कहा कि, आप हमें सपोर्ट करो, उन्होंने सपो 1988 में जब विजयर अंखौल ने राजीव गांधी के संग भात किया है, तो उस समय CPM के गनमुत्री परिशत के लोगों ने का, अरे विजयर अंखौल ने तिपरासा को बेज दिया, अब ये तो राजीव गांधी को बेज चुका है, क्योंकि सेंटर में राजीव गांधी व हमें मिला है, वो विजयर अंखौल ने दिया, क्या विजयर अंखौल के पास महल है, आज नहीं, लेकिन उसने हमें तीन सीट दिया, आज जब मैं बात कर रहा हूँ, मैं कॉंग्रेस से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बीजेपी से बात नहीं कर रहा हूँ, मैं गर्मेंट जो लोग बोलते थे कि प्रद्यों तो उग्रुपन्ती है, कॉमिनल है आज तीप्रासा को उग्रुपन्ती बोलते थे अब लोग आज बिना एक गोली चलाए है, बिना एक आदमी का खून बहे हमने गवर्मेंट अफ इंडिया को अपने टेबल में लाकर एक्सेप्ट कराया कि अतिहास में गल्ती हुआ है और एक अग्रिमेंट कागस में साइन करके हमने किया, हम IPFT नहीं है, IPFT का अग्रिमेंट में JP नड़ा का साइन था, वो BJP का प्रेसेडन्ट है, हमारे अग्रिमेंट में होम सेकेट्री, चीफ सेकेट्री जो officials हैं उनके साथ हुआ है IPFT ने और एक गलती किया जब वो power में आए तो उनका top two leaders NC देबर्मा, President मेवार कुमार जमत्या, General Secretary दोनों मंत्री बन गए जिस दिन party का top two leaders ही मंत्री बन जाते हैं तो एक message जाता है कि मंत्री party से बड़ा है तिप्रा मौथा में मुझसे बड़ा leader नहीं है कोई और मैं मंत्री नहीं बन रहा हूँ और मैं मंत्री परिशत से बाहर रहे कर वही करूंगा जो मेरे लोगों के लिए right है मैंने कभी कहा था अगर घी सीधे उंगली से नहीं निकले तो टेड़ा उंगली करके भी निकालना पड़ता लेकिन घी निकालना ही पड़ेगा आज मैं वो कर रहा हूँ मैं कर रहा हूँ और मैं दरता नहीं हूँ अगर मैं दरता तो चुप बेड़ता मैं facebook live में आकर आपको बता रहा हूँ मैंने क्या किया और लोगसवा के बारे भी मैं आपको बता देता हूँ मैं क्या करने वाला हूँ लोगसवा में मैं अपना लोग को भेजूँगा ना कि वो लोग जिसने हमारे जन जाती का मजा को राया जिसने हमारा movement का मजा को राया जिसने गाली बका जिसने क्या नहीं अनाप शनाप बगा मैं अपना आदमी क्यों भेज रहा हूँ मैं अपने लोगों को क्यों भेज रहा हूँ क्यों कि मैं जानता हूँ कि दिल्ली में भी हमारे उपर प्रेशर आएगा और अगर MP अपना नहीं हुआ MP हमारे हाथ में नहीं रहा पाटी कोई भी हो सिंबल कोई भी हो अगर अपना बारे अपने Constitutional Right के बारे वो MP ने बात नहीं किया तो नुकसान Community का हो मैं लंबा खेल रहा हूँ आपके लिए कर रहा हूँ और हाँ CPM बोल रहा है कि आप यह है वो है CPM आपने क्या क्या 25 साल तक हमारे साथ पावर में थे क्यों नहीं किया जब आपके पास पावर था आपको किस ने रोका था UPA था मैं था कॉंग्रिस में INPT बिजयर अंखौल जगदीश दे बर्मा रबिंद दे बर्मा कितने बार दिली गए कितने बार शंबू सिंग से मिला कहा कि 125th amendment पास कीजिए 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 नहीं किया आपने आपने सच्चिन टिंदुलगर को भारत रतने दे दिया लेकिन हमारे North East के Councils को आपने 125th amendment नहीं दिया क्योंकि आपका priority ही कुछ और था आज आप बोल रहें कि हम करेंगे आज आप power में नहीं है और मैं जानता हूँ कि आप power में नहीं आ रहे हैं तो मैं उसी से बात करूँगा जो हमें कुछ दे सकता है मैं आपका लड़ाए लड़के अपने लोगों को और गरीब भिकारी और वंचित नहीं रख सकता हूँ लेकिन हाँ मैं आज भी राहूल गांदी के खिलाफ प्रियांका गांदी के खिलाफ सुनिय जी के खिलाफ कुछ नहीं कहूँगा क्योंकि मैं ऐसा इंसान नहीं हूँ क्योंकि मैं आज भी यज़त करता हूँ लेकिन मैं ये भी समझता हूँ कि हमारे लोगों को आज न्याई चाहिए हमारे लोगों को आज जस्टिस चाहिए और मैं उनि से बात करूँगा जो आज position में है power में है हमारे लोगों को कुछ देने के लिए मैं अपने मंत्री को भी बोलना चाहता हूँ ब्रिश्यकीतु और अनिमेश को मैंने बोल भी दिया है प्रैविटली लेकिन आपके थुरू भी बोलना चाहता हूँ आपका काम हमारा आवास को कैबिनेट में रखने के लिए अगर मादबारी जैसा कुछ हुआ तो मैं आपको बोलूगा कि आपको हटना होगा और आपको हटना होगा क्योंकि आपको ये पुजिशन पब्लिक ने दिया है और जिस दिन आप पब्लिक के बारे कम बोलोगे उस दिन आपका टाइम खतम हो जाएगा मैं प्रद्योद विक्रम माने किया भूब घर दाल में गया पास दिन दे कुछ नहीं खाया आपके लिए रोया आपके लिए फ्ट किया आज मैं वही प्रद्योद विक्रम माने किया आपको बोलना चाहता हूँ लोग सभा के बाद 6 महने का टाइम लाइन है 100% मिलेगा मैं जानता नहीं हूँ लेकिन अगर 70% भी मिला जिसे होम मिनिस्टर ने कहा है गलती हुई है पास्ट में गलती हुई है आने वाले दिन में देखकर हमें आगे का रास्ता निकालना पड़ेगा होम मिनिस्टर ने कहा है होम मिनिस्टर ने और एक चीज़ कहा हम एक कदम नहीं हम दो कदम आगे बढ़ेंगे अगर देश का होम मिनिस्टर ये प्रॉमिस करता है मुझे नहीं टीवी के सामने सब तीपरासा को प्रॉमिस करता है तो हमें भी विश्वास करना चाहिए चांस देना चाहिए मैं आपको बोला चाहता हूँ कि दूसरे के फाइट में मत गिरो कौन बिहार में जीत रहा है कौन उत्तर प्रदेश में जीत रहा है कौन बंगाल में जीत रहा है कौन टमिलनाड में जीत रहा है कौन करनाटिका में जीत रहा है उसमें मुझे नहीं पढ़ना है किसी ने चिंता किया जब हमारा क्या हो रहा था किसी ने चिंता किया जब हम लोग के लोग मर रहे थे किसी ने चिंता किया जब हमारे उपर किसी और का भाष़त लगाया जा रहा था किसी ने चिंता किया जब हमारा माँ गरीब माँ किलो मीटर चलता था पानी के लिए किसी ने चिंता किया जब हमारे बुरू को कंजनपूर में भिकारी जैसा रखा गया था किसी ने आवाज उठाया नहीं तो मैं भी आज आज उनके लिए नहीं उठाऊंगा तुकि आपने मेरे लिए आवाज नहीं उठाया, आज मेरा वफादारी मेरे कम्यूनिटी के साथ, आज मेरा इमानदारी मेरे कम्यूनिटी के साथ, आज मेरा फाइट मेरे कम्यूनिटी को उठाने के लिए, और जब तक, जब तक, और हाँ, यहां में दो-तीन लोग है, where is your TPRA land कहा agreement में डिखा है कि नहीं मिलेगा sir मजाक मत ओडाई है हमारा आपने मजाक ओडाया कि छोटा पार्टी है आपने मजाक ओडाया मिश्रा नहीं आएगा आपने मजाक ओडाया भूख करो, भूख से मरो कुछ नहीं मिलेगा मिला ना आज भी आप मजाख उराते हो, जादा मजाख मत उड़ाओ, महा भारत में पांडव ने पांच गाउं वांगा था, पांच गाउं, अगर दुरिधन दे देता है, तो महा भारत नहीं होता है, दुरिधन को मलना नहीं पड़ता है, दिल बड़ा करो, हमारे तीप्रासाने sacrifice किया है आज समय आया है कि हम सब भाई-भाई बनकर रास्ता देखे एक दूसरा से ना लड़े और इसके लिए हमें clearly भाई-भाई बनके लड़ना है भाई-भाई के साथ लड़ना है आज अगर त्रुपरा के महराजा बाउंडरी नहीं खोलते 46-47 में तो जो लोग आज जैशी राम बोल रहे हैं अल्ला हो अक्बर बोलते समझ की जाईए कि हमने भी अपना जमीन खोला कॉंट्रिब्यूट किया हमारे बारे भी थोड़ा सा सोचिए हम किसी के खिलाफ नहीं है हम अपने लोग के उठानी के लिए हैं ये मेरा मेसेज है बहुत लोग जो उल्टा सीदा बोलेंगे उनको बोलना है बोलने दीजिए आपका नफरत को मैं प्यार में कनवर्ट करूँगा और हाँ आज जो मेरा दोस्त है पहले मेरा जो जो दोस्त था वो दोस्ती रहेगा आज भी मैं क्योंकि मैं यहां में आया हूँ तो मैं अपने पुराने दोस्तों का राहूल गांदी हो प्रियांका जी हो या सोने जी उनके खिलाफ कुछ नहीं कहूंगा मेरा लड़ाए उनको गाली देकर उठना नहीं है मेरा लड़ाए अपने लोगों को उठाकर अपने next generation को कुछ देकर हम अपना लड़ाए को जीच सकते हैं और अब टाइम आया है कि हमें यह fight यहां से भी और यहां से भी लड़ना है और वो मैं करूँगा अगर आपको कुछ बुरा लगा तो मैं माफी मंगना चाहता हूं I love you and I am sorry if I have hurt you but I am only fighting so that we can get a better tomorrow this tomorrow is for you once again and happy women's day to all my boomas, sisters, mothers I love you God bless you God bless Deepra Sa